मैं हूँ अमद और ये है थोड़ा किस्सा थोड़ा पर्यावरन मचलियों का एक जुन्द समुन्दर में बड़े मजे से अपना जीवन यापन कर रहा था उसी जुन्द में एक नटखट सी मचली टुक टुक रहती थी टुक टुक एक बहुत अच्छी तैराक मचली थी और टुक टुक अकसर अपने साथियों के साथ तैराकी की प्रत्योगिताओं में हिस्सा लेती रहती थी ऐसी ही एक प्रत्योगिता में हिस्सा लेने के लिए टुक टुक एक दिन समंदर के किनारे पर पहुँची बस फिर क्या था रेफरी ने सीटी बजाई विसल बजाई और प्रतियोगीता शुरू हो गई टुक टुक बड़ी रफतार के साथ आगे और सबसे आगे निकल गई और जैसे ही टुक टुक विजे लक्षे के पास पहुँचने वाली थी टुक टुक के गलफडों में कोई पदाहर था कर फस गया बस फिर क्या था टुक टुक वहीं पर रुख गई टुक टुक को सांस लेने में भी परिशानी होने लगी उसकी आखें उभर कर बहार आ गई उसके गलफडे कभी गवारे की तरह फूल जाते और कभी एकदम पिचक जाते उसे ऐसी हालत में देखकर पास ही से उसके माबाब भी उसकी तरफ दोड़े आए पर उनकी समझ में नहीं आया कि आखिर क्या हुआ तभी तुक्टुक के साथ ही जल्दी से मचली डॉक्टर को वहाँ पर ले आये मचली डॉक्टर ने भी जब तुक्टुक को देखा तो उनकी समझ में भी नहीं आया कि तुक्टुक के साथ ही क्या हो रहा है उन्होंने ऐसा तो ना कभी पहले देखा था और ना सुना था तब ही किसी ने सुझाव दिया कि पास ही के समंदर से मचली डॉक्टर रोहू वहाँ पर आय हुए है तुक्टुक को उनके पास जल्दी से लेकर जाना चाहिए बस फिर क्या था आनन फानन में तुक्टुक को मचली डॉक्टर रोहू के पास ले जाया गया मचली डॉक्टर रोहू ने जैसे ही तुक्टुक को देखा उन्होंने उसका इलाज शुरू कर दिया और कुछ देर के प्रात्मिक इलाज के बाद उन्होंने टुक्टुक को ठीक कर दिया टुक्टुक के प्राण में प्राण आ गए और टुक्टुक पहले की तरह ही सास ठीक से लेने लगी सभी ने मश्री डॉक्टर रोहू का धन्यवाद किया और उनसे पूछा कि आखिर टुक्टुक को हुआ क्या था तो मश्री डॉक्टर रोहू ने बताया कि टुक्टुक के गलफडों में एक मानवों दुवारा फैंकी गई प्लास्टिक की स्ट्रॉव आकर अटक गई थी नालों और समुद्रों में फैंक देते हैं वो नदी नालों और समुद्रों में रहने वाले जीवों के लिए खत्रा उत्पन करते हैं डॉक्टर रोहू ने आगे बताया कि इसी प्लास्टिक से निपटने के लिए उन्होंने कोट में एक रिट पेटीशन भी फाइल की थी और उसी रिट पेटीशन का नतीजा था कि सरकार ने प्लास्टिक के इस्तमाल के नए गाइडलाइन्स जारी की आईए हम सब भी उन्ही गाइडलाइन्स का ठीक से पालन करें और प्लास्टिक के उप्योग को कम से कम करें ताकि हमारे ही नहीं समुंद्रों में रहने वाले जीव जन्तुओं के परियावरन को भी सुरक्षित रखा जा सके और उनकी जान को भी कोई खत्राना हो धन्यवाद